हेलो डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आपके अर्धवार्षिक परीक्षा आ चुकी हैं, तो आप लोग पेपर ढूंढ रहे होंगे क्लास टेंथ साइंस का। तो इस वीडियो में आप क्लास टेंथ साइंस का फुल पेपर देखने वाले हैं जो हाफ ईयरली एग्जाम 2021-22 MP Board में आपके लिए जा रहे हैं। देखिए आपका ये पूर्णांक 80 नंबर का है साइंस का। देखिए मैं आपको यहाँ पर स्क्रॉल करके बता देता हूँ, सभी की सभी जितने भी आपके क्वेश्चन हैं सभी की सभी यहाँ पर दिए हुए हैं। जैसे कि मैं आपको स्क्रॉल कर रहा हूँ, पूरा क्वेश्चन पेपर ही आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, देखिए ये टोटल कितने यहाँ पर आप देखेंगे 22 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। तो ये अगर आप ये क्वेश्चन पेपर अच्छी तरीके से याद कर लेते हैं जो आपका आने वाला है हाफ ईयरली में, तो आपको यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है स्टूडेंट, आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन पेपर को अच्छी तरीके से याद कर लेना है। गारंटेड मैं आपको यहाँ से बता दूँ कितने क्वेश्चन आ सकते हैं। देखिए यहाँ से अगर आप ये क्वेश्चन पेपर याद कर लेते हैं तो आपके पैंसठ से सत्तर नंबर सीधे डायरेक्टली इस क्वेश्चन पेपर से पूछे जाएंगे, जो आपका अस्सी नंबर का आएगा, है ना। तो पैंसठ से सत्तर ये जब आएंगे, जब आपका क्या जितना भी डिफिकल्ट बने ना तब आ सकते हैं, और अगर इजी बनेगा ना तो आपके पूरे के पूरे आ सकते हैं। इसलिए आपको क्या कर लेना है, इस पेपर क्वेश्चन पेपर को अच्छी तरीके से याद कर लेना है। और स्टूडेंट, हमने आपकी सुविधा के लिए इस क्वेश्चन पेपर का आंसर भी आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। इस क्वेश्चन पेपर जो मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, इस वीडियो में ही आपको आंसर भी देखने को मिलेंगे। इसलिए आपको क्या करना है, आपको ये वीडियो पूरी की पूरी बात करना है, है ना। तो ये आप यहाँ से साठ से पैंसठ आपके नंबर आ जाएंगे अच्छी तरीके से, पैंसठ से सत्तर तक भी आ सकते हैं। ओके, चलिए कुछ निर्देश दिए हैं, पहले हम इनको पढ़ लेते हैं। <clears throat> पहला निर्देश है कि सभी प्रश्न हमें अनिवार्य, यानी सभी प्रश्न करना अनिवार्य रहेगा। प्रश्न क्रमांक एक से चार तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप, यानी एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। प्रश्न क्रमांक एक से चार तक प्रत्येक उप प्रश्न के लिए एक अंक है, यानी उसके जो प्रश्न है उसके अंतर्गत एक प्रश्न है, उस, उसे हम उप प्रश्न कहते हैं, उसके लिए एक अंक निर्धारित है। प्रश्न क्रमांक पाँच से चौदह तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित हैं और उत्तर लगभग तीस शब्द है ना। तो ये समय सीमा भी दी, शब्द सीमा भी दी हुई है। ठीक है, कितने तीस शब्द आपको लिखना है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह से अठारह तक लघु उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के लिए तीन अंक निर्धारित है, उत्तर कितने पचहत्तर शब्द। और प्रश्न क्रमांक पंद्रह से उन्नीस तक विश्लेषणात्मक प्रश्न है। ओके, यानी हमें इनकी व्याख्या करना है, प्रत्येक प्रश्न के लिए चार अंक निर्धारित हैं और उत्तर लगभग एक सौ बीस शब्द में। तो चलिए क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं, इनको आपको अच्छी तरीके से याद कर लेना, हंड्रेड परसेंट यहाँ से आपको देखने को मिलेगा पेपर। ओके, देखिए पहला क्वेश्चन है, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं, और यहाँ पर ऑप्शन भी दिए हैं, द्रुमिका, सिनेप्स, एक फोन, आवेग, है ना। तो क्या कहते हैं, इसका करेक्ट आंसर आएगा सिनेप्स। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को हम सिनेप्स कहते हैं। तो यहाँ पर हमने उत्तर भी लिखा हुआ है। सभी क्वेश्चन के आंसर आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे, इसलिए पूरा वीडियो को देखना ध्यान से। दूसरा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए है, खौलते पानी से जलवाष्प बनना, बर्फ का पिघलकर जल बनना, नमक का पानी में घोलना, एलपीजी का दहन। ओके स्टूडेंट, तो इसका हो जाएगा एलपीजी का दहन, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट रहेगा। ये आपको यहाँ पर कर लेना है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच संभवतः क्या होगा? तो कोई विलयन देखिए, ये लाल रंग का एक विलयन है हमारे पास, है ना, वो क्या नीला कर देता है और इसका पीएच मान संभवतः क्या होगा? तो हम जानते हैं जो लाल को नीला करता है वो क्षार होता है, और क्षार का पीएच मान सात से क्या होता है, अधिक होता है ना, सात से क्या होगा, अधिक होगा, है ना, सात से अधिक ही होता है, अम्ल का सात से कम होता है। तो अब क्या है यहाँ पर ये तो होगा नहीं एक, क्योंकि सात से कम है, ये भी नहीं होगा, ये तो ऑप्शन दस आपका करेक्ट रहेगा, है ना, तो इसका ये आपका हो जाएगा। चौथा देखिए स्टूडेंट कि मानव नेत्र के किस जिस भाग पर, जो मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह है क्या, कॉर्निया, परितारिका, पुतली, दृष्टिपटल। तो हमें ये बताना है कौन सा भाग है जहाँ पर मानव नेत्र पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो ये क्या है, दृष्टिपटल, यानी ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ये आपको दृष्टिपटल, ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए पांचवा देखते हैं। तो रासायनिक अपक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। स्टूडेंट इसको अच्छी तरीके इस क्वेश्चन पेपर कर लेना, हंड्रेड परसेंट आपके यहाँ से देखने को मिलेंगे क्वेश्चन। रासायनिक अपक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। ऑप्शन यहाँ पर दिया है उत्पाद, अभिकारक, यौगिक, मिश्रण। तो स्टूडेंट इसका आंसर हो जाएगा अभिकारक, है ना। अब स्टूडेंट डिपेंड करता है, अगर क्वेश्चन ये इस प्रकार से पूछ ले कि रासायनिक अपक्रिया में बनने वाले पदार्थ कहलाते हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा उत्पाद, है ना। तो ये भी आपको ध्यान में रख लेना, ये भी पूछ सकता है। <clears throat> चलिए तो अब हमारा सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, टमाटर में कौन सा अम्ल उपस्थित होता है? स्टूडेंट हंड्रेड परसेंट एक अम्ल से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे वो दही में पूछे कौन सा अम्ल होता है, टमाटर में पूछ ले या फिर नींबू में पूछ ले, है ना, ये हमेशा पूछा ही जाता है। तो इसलिए मैंने ये तीनों बता दी, इनमें से आपको हंड्रेड परसेंट एक देखने को मिलता है क्वेश्चन। इसलिए आप टमाटर, नींबू, दही, है ना, आम, इनमें कौन कौन से अम्ल पाए जाते हैं अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, है ना। तो ऑप्शन दिया है एसिटिक अम्ल, दूसरा है ऑक्जेलिक अम्ल और ऑप्शन तीसरा साइट्रिक अम्ल और टार्ट्रिक अम्ल, ठीक है। तो ये जो आपका टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ये क्वेश्चन आपके लिए कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि इसका भी आंसर आपको मिले तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैंने इसलिए नहीं दिया क्योंकि आपकी भी तैयारी पता चल जाएगी कितनी आप लोग तैयारी कर रहे हैं। फिर भी अगर आपको आंसर चाहिए तो आप हमारे Teligram group को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सभी क्वेश्चन के आंसर हम अपडेट अपडेट कर देते हैं। चलिए इसका सातवां क्वेश्चन है जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप आपके सात आठ पूछे जाएंगे, ठीक है। आठ हैं यहाँ पर, आठ ऑब्जेक्टिव टाइप से आपके इस साल आने वाले हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लेंस, लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक लिखिए। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है, पहला मीटर, दूसरा सेंटीमीटर, तीसरा है किलोमीटर और चौथा है डायोप्टर। तो लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है, ओके। और यहाँ पर पूछ सकता है लेंस की क्षमता होती है, तो ये क्या फोकस दूरी की व्युत्क्रम के फोकस दूरी की व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी लेंस की क्षमता डी बराबर होती है वन अपॉन एफ। तो ये, ये क्या होती है, जो फोकस दूरी होती है वो मीटर में होती है। ओके स्टूडेंट, ये आपको फॉर्मूला पूछ सकता है लेंस की क्षमता का सूत्र का फॉर्मूला एक शब्द में या फिर एक वाक्य में, ठीक है।
तो इस प्रकार से आपको ये कर लेना है। <clears throat> अब हम आठवां देखते हैं, लास्ट, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूछा जा सकता है। स्वस्थ मनुष्य के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है, यानी कि स्वस्थ जो मनुष्य होता है उसके लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन देखेंगे बीस सेंटीमीटर, पच्चीस, दस, तीस, तो करेक्ट आंसर आएगा पच्चीस सेंटीमीटर। ओके, <clears throat> तो यहाँ पर आपको क्या कर लेना, पच्चीस सेंटीमीटर आपका करेक्ट आंसर आएगा। चलिए प्रश्न दो देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का सामान्य नाम क्या है। तो देखिए सोडियम ये होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, है ना, तो इसका सामान्य नाम हमें बताना है। <clears throat> ओके, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर ये क्वेश्चन दिए हुए हैं मैंने, ठीक है, तो इनके आपको अच्छी तरीके से यहाँ पर कर लेना है सभी। ओके, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का आपको सामान्य नाम कमेंट बॉक्स में बताना है। फिर सर्वाधिक क्रियाशील धातु है, तो आपको पता है सोडियम और ये पोटेशियम दो अत्यधिक क्रियाशील धातु होती हैं, है ना, तो आप यहाँ पर सोडियम एक धातु लिख दीजिए एन ए। ओके, <clears throat> तीसरा देखते हैं, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु है। तो स्टूडेंट ये मैंने यहाँ पर अधातु दिया है, धातु भी पूछ सकता है कि द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु तो वो होती है पारा, है ना, पारा जिसे हम मरकरी बोलते हैं, इसका सामान्य सूत्र एच जी होता है। और यहाँ पर क्या पूछा है, द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु, तो ये होती है ब्रोमीन अधातु होती है जो कि द्रव अवस्था में पाई जाती है। इन दोनों में से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए इनको अच्छी तरीके से याद करें। इसके बाद है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड का सामान्य नाम है, तो ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड यानी C A O C L two का सामान्य नाम क्या है, ब्रंजक चूर्ण है, ब्रंजक चूर्ण है, ब्रंजक चूर्ण है। ओके, चलिए इसके बाद देखते हैं तंत्रिका तंत्र की प्रमुख इकाई होती है। तंत्रिका तंत्र की प्रमुख इकाई होती है, तो ये आपको बताना है तंत्रिका तंत्र की प्रमुख इकाई क्या होती है। तो ये भी आपके लिए हमने कमेंट बॉक्स में छोड़ दिया है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से ये याद होनी चाहिए, है ना। आंसर तो मैं आपको Teligram group की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो वहाँ पर आपको पता चल जाएंगे, है ना। तो धात्विक ऑक्साइड प्रायः होते हैं, तो आपको बताना है ये क्षारीय होते हैं या अम्लीय, ये भी आपके लिए होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। तीसरा चौथा देखिए, तो यहाँ पर हमने कितने, ये हमारा था पांचवा था, ये छठवां, अब सातवां देखते हैं। हमारे शरीर में नियंत्रण एवं समन्वय का
क्या आपको डाउट आते हैं? तो 5 सेकंड के साथ डाउटनट के साथ करो ना आउट। बस आपने क्वेश्चन की फ़ोटो कीजिए, उसे crop कीजिए और 5 सेकंड के अंदर उसका Video Solution मिल जाएगा। चाहे आपका सवाल हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या फिर CBSE board, UP, Maharashtra या किसी भी अन्य स्टेट का क्वेश्चन हो, या फिर सिक्स से ट्वेल्थ तक IIT-JEE mains का हो, तो उसका सभी का सॉल्यूशन मिलेगा मात्र आपको 5 सेकंड का। और आपको यहाँ पर वीडियो लेक्चर मिलेंगे, Class 6 से 12 तक डेली लाइव क्लासेस चल रही हैं। ये आपकी क्लासेस इंग्लिश हिंदी दोनों माध्यम में चल रही हैं। तो अभी डाउनलोड कीजिए Doubtnut App को, लिंक डिस्क्रिप्शन।
का कार्य तथा द्वारा होता है। तो हमारे शरीर में नियंत्रण एवं समन्वय का कारण किसके द्वारा होता है ये हमें बताना है, है ना। और शरीर में उपस्थित अपशिष्ट हानिकारक एवं विषैले पदार्थों का शरीर से बाहर निकलने का प्रक्रम क्या कहलाता है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। चलिए सही जोड़ियाँ देख लेते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न तीन सही जोड़ियाँ यहाँ पर स्तंभ आ स्तंभ बा दिया हुआ है। द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु, तो ये क्या होती है, पारा होती है, आप सभी को पता होगा, मैंने अभी बताया था, है ना। विद्युत ऊर्जा का मात्रक, तो आपको बताना है विद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या होता है, तो ऊर्जा का मात्रक जूल होता है, तो ये आपका ये वाला करेक्ट हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पर देख लेते हैं भ्रंजक चूल का सूत्र क्या होता है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र यहाँ पर देखेंगे तो ये आपका प्लास, यहाँ से आप देख लीजिएगा, इनमें से आपके दो तीन ऑब्जेक्ट सही जोड़ियाँ हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगी। आप अच्छी तरीके से देख लीजिए इनको आंसर किस प्रकार से आपको करेक्ट करना रहेगा, है ना। जिप्सम का आपको पता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या होता है, कैल्शियम सल्फेट इंटू जल के कितने हाफ अणु होते हैं, जबकि जिप्सम के टू अणु होते हैं, है ना। सिरका यानी एसिटिक अम्ल C H three C double O H. धातुओं की खींचने का गुण क्या कहलाता है और धातु को पीट कर चादर बनाने का गुण, ये आपको देख लेना, तन्यता घात वर्तनीयता में, है ना। कोई जो आपको आंसर सही लगे वो आपको बताना। हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट दर्पण सूत्र और लेंस सूत्र ये आपको वैसे दो अंक में भी पूछ लिया जाता है डायरेक्ट, या फिर आपको एक वाक्य में पूछेगा, ठीक है। तो दर्पण सूत्र आपको पता होना चाहिए क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon U plus one upon V होता है। और लेंस सूत्र भी आपको याद कर लेना है, तो ये क्या होता है, वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U. तो ये दोनों में से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए इसको अच्छी तरीके से याद करें। तो इसके बाद दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, लेंस की क्षमता की परिभाषा देते हुए इसका मात्रक लिखिए। तो लेंस की क्षमता की परिभाषा आपको देना और इसका मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है, मैंने ऑब्जेक्टिव में दिया था। नींबू और संतरे में उपस्थित अम्ल का नाम लिखिए। मैंने बोला था स्टार्टिंग में कि आपसे एक ना एक अम्ल पूछा जाएगा, नाम क्या, नींबू में क्या होता है, दही में कौन सा होगा, संतरे में, इसलिए मैंने बोला आपको चार तो अच्छी तरीके से याद कर ही लेना है, ठीक है। या तो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में पूछ लेगा, है ना, या फिर एक वाक्य में पूछ लेगा, या सही विकल्प रिक्तन कहीं भी पूछ सकता है। अष्टक नियम किसने प्रतिपादित किया ये आपको बताना है। इसके बाद पांचवा है, खाना बनाते समय बर्तन की बाहरी सतह काली क्यों हो जाती है, ये आपको बताना है। इसके बाद है समूह सत्रह के तत्वों को किस अन्य नाम से जाना जाता है, तो सभी को पता होगा हैलोजन तत्व के नाम से ना जाना जाता है। ओके स्टूडेंट, चलिए इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, तो सभी को पता है सात होता है शुद्ध जल का पीएच मान, ये आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अम्ल एवं क्षार की क्रिया, अम्ल एवं क्षार की अपक्रिया से क्या बनता है, तो ये आपको पता होगा लवण एवं जल बनता है, लवण प्लस जल बनता है। और इस अपक्रिया को हम क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अपक्रिया कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। ओके स्टूडेंट, चलिए पांचवा देखते हैं प्रश्न पाँच, विस्थापन अपक्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण देना है। ओके, विस्थापन अपक्रिया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अथवा में पूछा जाएगा वायु में जलाने से पूर्व मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है, इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। छठवां देखिए, लोहे को जंग से बचाने के दो तरीके बताइए। इसके अथवा में पूछा गया है आधुनिक आवर्त नियम क्या है, इसकी हमें परिभाषा देना है और है ना, तो आपको परिभाषा और उदाहरण परिभाषा देना है, ठीक है। इसके बाद प्रश्न सात है यहाँ पर, आयनिक यौगिक उच्च गलनांक के क्यों होते हैं और अपवर्तन का नियम लिखना। हंड्रेड परसेंट स्टूडेंट अपवर्तन के नियम और परावर्तन का नियम, इन दो नियमों से एक क्वेश्चन आपके पेपर में आता है, तो अच्छी तरीके से याद कर लें। हंड्रेड परसेंट जो मैं बोल रहा हूँ वो आप देख लेना, पेपर में आपके पूछे जाएंगे। अब स्टूडेंट आपको सोचना है आप इन क्वेश्चन के आंसर आपको कहाँ पर मिलेंगे, तो आपको एक लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसमें आपको हमारे Teligram group को ज्वाइन कर लेना है। जैसे ही आप हमारे Teligram group को ज्वाइन कर लेते हैं तो वहाँ पर हम एक पीडीएफ देंगे इस क्वेश्चन पेपर के आंसर की, तो वहाँ से आप इस क्वेश्चन पेपर के आंसर की पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में, कोई आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा, बिल्कुल फ्री में ये आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे। प्रश्न आठ देखिए स्टूडेंट, विद्युत विभव किसे कहते हैं, इसका मात्रक लिखना है। अपवर्तनांक से आप क्या समझते हैं। प्रश्न नौ देखिए, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक लिखना है और न्यूलैंड का अष्टक नियम बताती हुए इसकी सीमाएं लिखना है। इसके बाद स्टूडेंट प्रश्न क्रमांक दस दिया है, दो मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता ज्ञात करना है और इसके अथवा में पूछा जाएगा, आंकिक प्रश्न है ये पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या बीस सेंटीमीटर है, इसकी फोकस दूरी क्या होगी। ओके स्टूडेंट, प्रश्न क्रमांक ग्यारह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अपक्रिया क्यों कहते हैं और संचारण एवं विकृत गंधता को उदाहरण सहित समझाइए, है ना। संचारण तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, संचारण, है ना। तो चलिए इसके बाद देखते हैं बारहवां क्वेश्चन, ऊष्मा क्षेपी एवं ऊष्मा शोषी अपक्रिया की परिभाषा देती हुए समझाइए। स्टूडेंट इसमें अंतर पूछ सकता है कि ऊष्मा क्षेपी एवं ऊष्मा शोषी अपक्रिया में कोई तीन अंतर लिखिए, तीन अंक का क्वेश्चन पूछ सकता है। तो आपको जैसे आप डेफिनेशन याद करते हैं तो पहला अंतर तो आप एक ऊष्मा क्षेपी की डेफिनेशन में लिख देंगे, है ना। फिर आपको दो और याद कर लेना है, अगर आपको नहीं एक और याद अच्छी तरीके से पता होगा कि ऊष्मा क्षेपी के बारे में आपने अच्छी तरीके से याद पढ़ा होगा तो डेफिनेशन में से ही तीन अंतर बन जाते हैं जो डेफिनेशन करते हैं। तीसरा आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं दोनों का, दूसरी आप देख लीजिए, जब आप पढ़ेंगे तो आपको खुद खुद ब खुद पता चल जाएगा। इसके बाद अधवाम पूछा है सोडियम को केरोसिन तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रश्न तेरह देखिए, प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षारों के नाम लिखना है। तो यहाँ पर आपको कोई तीन या चार अच्छी तरीके से याद कर लेना है प्रबल अम्ल, है ना। तो ये क्योंकि ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाते हैं। और इसके अथवा में पूछा गया था मेंडलीफ का आवर्त सारणी से आप क्या समझते हैं, है ना। मेंडलीफ के आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त नियम, इन दोनों में से एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है, इसलिए इनको अच्छी तरीके से पढ़कर जाएं। प्रश्न क्रमांक चौदह देखते हैं, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, है ना, आपको यह समझाना है। और प्रिज्म से प्रकाश के अपवर्तन का नामांकित चित्र बनाना है आपको, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बाद देखते हैं, विद्युत मोटर का सिद्धांत लिखना है हमें और विद्युत जनित्र का सिद्धांत, इन दोनों में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इन क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और यहाँ पर ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अपक्रिया में अंतर लिखना है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। पर इस रासायनिक समीकरण से आप क्या समझते हैं, किसी संतुलित रासायनिक समीकरण का उदाहरण देना है। ओके, तो ये भी आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप ये क्वेश्चन पेपर कर लेते हैं तो आपको अस्सी अंक का है तो उसमें से मैं कह रहा हूँ साठ से पैंसठ तो सिंपल आना ही आना चाहिए। जितना डिफिकल्ट पेपर और ईजी आता है तो आपको ये पैंसठ से पचहत्तर तक ओवरलैप कर सकते हैं अंक। ओके, चलिए प्रश्न क्रमांक सत्रह देखते हैं। अम्ल एवं क्षार में अंतर लिखिए। तो आपको अम्ल एवं क्षार में कोई चार अंक, चार, क्योंकि चार अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो अच्छी तरीके से याद कर लेना। धातु एवं अधातु में चार अंतर लिखना है। अब ये डिपेंड करता है आपके एग्जाम में रासायनिक अंतर भी पूछ सकता है या फिर भौतिक अंतर पूछ सकता है, तो आपको दोनों ही अंतर याद कर लेना है, है ना, तो क्योंकि रासायनिक अलग दिया है, भौतिक आपके बुक्स में अलग दिया है, इसलिए याद कर लेना। प्रश्न अठारहवां देखिए, हमारे आमाशय में अम्ल की क्या भूमिका है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट। एक बार और मैं आपको बता दूं कि मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूं ये आपके यहाँ से साठ से पैंसठ परसेंट चाहे जितना डिफिकल्ट बने इतना तो आपका फंसना ही फंसना है। अगर ये इजी बनता है तो पैंसठ से पचहत्तर तक आपके यहाँ से अंक डायरेक्टली आ सकते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन पेपर को पूरी तरीके से याद कर लें। Very very most important question आपको इस क्वेश्चन पेपर में बताए गए हैं। और अगर अगर आप चाहते हैं कि और भी पेपर आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएँ तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और स्टूडेंट अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दें, क्योंकि ये question paper very very important है। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको ट्रस्टेड और गारंटेड क्वेश्चन दिए जाते हैं और किसी भी चैनल पर आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर भी सकते हैं। ओके, चलिए अब हम देखते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन, मानव के उत्सर्जन तंत्र का हमें नामांकित चित्र बनाना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अथवा में आपका पूछा जाएगा तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाते हुए इसके प्रमुख कार्य लिखिए, है ना। तो तंत्रिका कोशिका का आपको नामांकित चित्र बनाना रहेगा और इसके प्रमुख कार्य भी लिखना है। चलिए बीसवां देखते हैं, पुष्प के अनुदैर्ध्य काट का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र बनाना है और इसके अथवा में पूछा जाएगा अमीबा में द्विखंडन की विभिन्न अवस्थाओं का क्रमवार चित्र बनाइए। ओके, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का स्वच्छ एवं नामांकित चित्र, इसको आपको अच्छी तरह कर, कर लेना है। और प्रश्न क्रमांक इक्कीस देखते हैं, अवतल उत्तल एवं समतल दर्पण के उपयोग लिखना है। Okay student, very very important है। और इसके अथवा में पूछा जाएगा ठोस चालक के लिए कुल प्रतिरोध का मान किन किन बातों पर निर्भर करता है और किस प्रकार। और प्रश्न क्रमांक बाईस है, परावर्तन के नियम और अपवर्तन के नियम लिखना है, है ना। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट। इस प्रकार से आपका ये क्लास टेंथ साइंस का पेपर कंप्लीट होता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। इसके फुल सॉल्यूशन की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक Teligram group में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहाँ पर हमारा टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको, वहाँ से आपको इसकी पीडीएफ देखने को मिल जाएगी। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।